Ghatna Chakra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आज का एजेंडा।
यूपीए टू के चार साल पूरे होने पर प्रधानमंत्री देश को करेंगे रिपोर्ट, लेकिन सरकार की विफलताओं पर बीजेपी लाएगी काला पत्र। चीनी प्रधानमंत्री का नमस्ते इंडिया, कहा दूर करेंगे भारत की चिंताएँ।
और यूपीए टू सरकार के चार साल पूरे हो गए। 22 मई को प्रधानमंत्री रिपोर्ट पेश करेंगे कि चार साल की उपलब्धि क्या रही। हर साल यूपीए टू में प्रधानमंत्री ने रिपोर्ट पेश किया है देश के सामने। लेकिन बड़ा सवाल है कि जो जो स्थिति इस वक्त यूपीए टू की रही है, जिस तरह से सरकार चार चौतरफा हमले को, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे सीबीआई हो, चाहे वो सीएजी हो और चाहे फिर विपक्ष हो, चौतरफा हमले को झेल रही यूपीए टू सरकार का रिपोर्ट जो भी होगा उसमें जाहिर है सरकार अपनी उपलब्धियों की बखान करेंगी और करना भी चाहिए, चुनावी साल है इसमें कोई। लेकिन जो मुख्य विपक्षी दल है भारतीय जनता पार्टी, उन्होंने श्वेत पत्र नहीं, यूपीए टू सरकार के विफलताओं पे वो ब्लैक पत्र लेके आएंगे। अब ये ब्लैक पत्र, काला पत्र क्या होगा ये बीजेपी बताएगी और उपलब्धियां क्या-क्या होंगी ये डॉक्टर मनमोहन सिंह आपको बताएंगे। फिलहाल हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शकील अंसारी साहब हैं, पूर्व सचिव हैं एआईसीसी के, साथ ही पूर्व मंत्री हैं बिहार के और कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, लेकिन इस वक्त पिछड़ा आयोग के सदस्य हैं। बहुत बहुत स्वागत है शकील साहब। और हमारे साथ हैं वरिष्ठ वामदल के नेता अवनी रॉय साहब हैं, पूर्व सांसद हैं राज्यसभा के। बहुत बहुत स्वागत है दादा। आपसे शुरुआत करते हैं, चूँकि एक तरफ काला पत्र है, दूसरी तरफ रिपोर्ट एक बार फिर से पेश करने की तैयारी है। चार साल गुजर गए और चार साल जिस तरह से गुजरे हैं उसमें एक के बाद एक विपक्ष में, जिसमें आप भी शामिल हैं, आपने सरकार पे हमले किए।
देखिए, जहाँ तक मुख्य विपक्ष दल जो है बीजेपी ने कहा कि उन्होंने काला पत्र निकलेंगे और काला पत्र निकालने के साथ साथ सरकार चार साल पूरा होने के बाद एक सफ़ेद पत्र निकलेंगे, मतलब वाइट पेपर। रिपोर्टिंग उन्होंने जितनी बार पिछले जब थे तभी भी और अभी भी उन्होंने हर साल एक रिपोर्ट सबके सामने पेश करते हैं।
और उस रिपोर्ट में सरकार ने क्या किया, नहीं किया और क्या क्या इरादा है, ये सभी उन्होंने वहाँ पर कहाँ पर काम पूरा नहीं हुआ, ये सब चीज़ जो है लाने की कोशिश करते हैं। लेकिन कुछ चीज़ उसमें छुपा हुआ भी रह जाता है। और इस बार की जो रिपोर्ट उन्होंने पेश करेंगे, रिपोर्ट के साथ साथ इस बार कुछ नई चीज़ें सरकार के सामने आए जो मुकाबले करने वाली बात है, जनता जिसकी जवाब चाहती है और उसको रिपोर्ट किस ढंग से प्रधानमंत्री देंगे, ये तो देखने की है और पढ़ने वाली भी है। क्यों ना ऐसा बहुत सारे घोटाला बोलो, कुछ भी बोलो जो सामने आया है, या सुप्रीम कोर्ट की बारे बोलो, ये जो सामने आया है इनको उनको किस ढंग से पेश करेंगे, क्यों ना उनकी मंत्रिमंडल के कुछ इसमें जुड़े हुए हैं, विपक्ष के भी कुछ बात इसमें है, उनको कैसे वो सामना करेंगे, ये सभी बात इस बार की रिपोर्ट में देखना है। और ख़ास करके इस बार की रिपोर्ट में सबसे ज़्यादा जहाँ देखने वाली चीज़ है, क्यों ना ये आपके उनकी इस टर्म की आखिरी रिपोर्ट जैसी होगी, क्यों ना इसके बाद तो चुनाव में चले जाएंगे, तो ये भी देखना है कि उन्होंने इसको आगे चुनाव भी कैसे मुकाबला करेंगे। रिपोर्ट के कुछ चीज़ जो है अभी भी सरकार होने के पहले ही, भला ही हमारे आर्थिक स्थिति जो है अच्छी नहीं है, लेकिन एडवर्टाइजमेंट के जरिए, विज्ञापन के जरिए बहुत सारे चीज़ क्या किए क्या नहीं किए, ये सारे चीज़ सामने आ, पहले से ही कुछ ना कुछ पेश किया जा रहा है और सभी ने दिखा रहे हैं, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो, दो साल की हो, किसी के तीन साल की हो, वो भी पन्ना पन्ना भर के दे रहे हैं। तो मेरे ख्याल जब रिपोर्ट उन्होंने पेश करेंगे और वो रिपोर्ट सबके पास ही पहुँचेंगे और तो इतनी खर्चा ना करते तो अच्छा है, क्यों ना जो भी खर्चा होता है पब्लिक मनी खर्चा है, लेकिन सरकार के लिए कुछ देना भी है सबको जानकारी के लिए, पेपर में हो चाहे उसमें, तो कुछ खबरें तो हमारे सामने आ चुके हैं।
जी।
जो आए हैं वो सरकार की जो काम किए हैं उसकी, मतलब जहाँ जहाँ कुछ काम किए हैं उसकी आई है, तो बाकी जो है उसको देखना क्या करेंगे, किस ढंग की देंगे। लेकिन ये इस बार की रिपोर्ट जो है बहुत महत्वपूर्ण है,
इस बार की रिपोर्ट बहुत महत्वपूर्ण है।
बहुत महत्वपूर्ण है।
और क्या उम्मीद आपको है कि क्या चीजें, क्या खास बात इस रिपोर्ट की रहेंगी?
खास बातें देखिए कि खास बातें तो सरकार ने जो काम किया वो तो
चार साल में ऐसी कौन सी उपलब्धि UPA 1 को छोड़ दें, UPA 2 के चार साल में
मैं उपलब्धि की बात जो है कि सबसे बड़ी चीज़ है सरकार खास करके ये डेढ़ साल पौने दो साल जो मामला सामने आई है उनको किस ढंग से वो फेस करेंगे, किस ढंग से उसको रिपोर्ट पेश करेंगे, ये हमारे पास विरोधियों के पास ये एक
टू जी
बहुत इसमें देखने की है कि उन्होंने सरकार किस ढंग से इसको मुकाबला करेंगे।
जी शकील साहब, चार साल पूरे हो गए, जाहिर है इस वक्त आपके अगर देखें सरकार के जो चुनौतियां रही है काम करने के अलावा, एक तरफ से सीएजी, दूसरी तरफ से सुप्रीम कोर्ट, तीसरी तरफ से सीबीआई, चौथी तरफ से विपक्ष, तमाम तरह के हमले सरकार पर लगातार हुए और चुनाव के साल है, कुछ राज्यों में भी चुनाव होने हैं। तो जो दादा ने कहा कि किस तरह से इन हमलों का जवाब आप एक सरकार यहाँ पे देगी, तो क्या उम्मीद है, किन चीज़ों को आप देख लगता है कि ये गिनाने वाले हैं जो लोगों के जो perception है उसमें परिवर्तन ला पाए सोच में?
you देखिए UPA 1 और ये UPA 2 चल रही है, तो UPA 2 का ये चार साल पूरा हो गया। ये ठीक कहा राय साहब ने कि अब तो रिपोर्ट कार्ड तो आनी नहीं है, अब तो चुनाव आना है। तो निश्चित रूप से हम ये कह सकते हैं कि UPA का ये कार्यकाल जो दो ये कार्यकाल है, कई मामलों के लिए कंट्रोवर्शियल तो रहा ही है, परंतु उपलब्धियों से भी भरा पड़ा है। ऐसा नहीं है कि खाली कंट्रोवर्सी है, उपलब्धियां हैं भी हैं, बहुत सारी है। और जनता को जो चाहिए उपलब्धि, वो उपलब्धि प्राप्त है। इसलिए कि कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्रों में जिन बातों का उल्लेख किया था उनको बहुत हद तक पूरा कर चुके हैं। दो तीन बहुत ही महत्वपूर्ण विषय हैं जो विपक्ष गैर जिम्मेदाराना तरीके से पार्लियामेंट नहीं चलने के कारण उनको हम पूरा नहीं कर सके हैं, जिनको हम बहुत जल्द पूरा करेंगे। फूड सिक्योरिटी बिल और भूमि अधिग्रहण कानून, ये दो बहुत महत्वपूर्ण है। और जिस तरह से मनरेगा UPA 1 था, UPA 2 में उसको हमने आगे बढ़ाया है। Right to information UPA 1 का हिस्सा था, लेकिन उसके रिजल्ट UPA 2 में भी दिखाई पड़ रहे हैं। सवाल है कि ये करप्शंस और दूसरी चीज़ें जो सामने आ रही हैं, उनका मुख्य कारण ये है कि अब सब चीज़ खुली हुई है। राइट टू इंफॉर्मेशन के ज़रिए जनता को सब पहले बहुत सी चीज़ें आती ही नहीं थी सामने, जिनकी वजह से हम उसको या सरकारें बहुत चीज़ें छिपा लेने में सक्सेस होती थी, जो अब कुछ भी नहीं छिपा सकती हैं।
लेकिन
ये भी सरकार की उपलब्धियां हैं।
इस बार जितनी भी चीज़ें उजागर हुई है शकील साहब, वो किसी आरटीआई के तहत नहीं है। या तो वो सीएजी ने उजागर किया है, या तो अपनी जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है जो अलग अलग सीबीआई के एक्शन से उजागर हुआ हो, चाहे सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश पे उजागर हुआ हो। तो ये चीज़ें वो नहीं है जो आप अगर इसको देखें गौर से, चाहे पवन बंसल जी के भतीजे को रंगे हाथे, रंगों हाथ वो नब्बे लाख रुपए पकड़ना, ये तमाम चीज़ें सीबीआई ने किया। जो टू जी कोलगेट वाला जो है वो सीएजी ने उजागर किया उन तथ्यों को। और ये तमाम चीज़ें सुप्रीम कोर्ट के निर्देश, तो वो चीज़ें जो आप कह रहे हैं कि ये चीज़ें सामने आ रही हैं इसलिए कि अब आरटीआई का इफेक्ट आपको सामने दिख रहा है, लेकिन वो चीज़ें इसमें शामिल नहीं है।
निश्चित रूप से वही है, इसलिए कि अब जो संवैधानिक संस्थाएँ हैं उन्होंने भी अपने आप को एटोनोमस होके काम करने का जो प्रयास किया है या एग्रेसिवनेस दिखाया है, पहले ये शक्ति नहीं दिखा पाते थे। ये सब उसी का नतीजा है कि सरकार ने जो जनता को पावर दिए हैं राइट टू इंफॉर्मेशन से, सारे लोग उससे गाइड होते हैं, कवर्ड होते हैं, इसलिए वो अपनी दायित्व को निभाने में भी वो अपने आप के शक्तिशाली दिख रहे हैं, जो पूर्व में पहले शक्तिशाली नहीं दिखते थे।
चलिए, आपने एक नए तरीके से जो चीज़ें उभर के आई हैं, जो घोटाले घपले के आरोप लगे हैं सरकार के ऊपर, आपने कहा कि ये आपकी सरकार के बनाए बनाई गई जो कानून है उससे लोगों को ये फैसला मिला। दादा आपके पास आएंगे, लेकिन पहले हम आपको दिखाते हैं कि यूपीए टू की जो रिपोर्ट है वो क्या रिपोर्ट है, फिर हम आपको कल प्रधानमंत्री की रिपोर्ट को दिखाएंगे।
यूपीए टू की सरकार हर मोर्चे पर संकट में है और इसी संकट के बीच चुनावी साल में समय आ गया यूपीए सरकार के पिछले एक साल का रिपोर्ट कार्ड पेश करने का। अब जब रिपोर्ट कार्ड सरकार का है तो उसका सरकार की उपलब्धियों की चाशनी में डूबा होना लाजमी है, लेकिन सरकारी रिपोर्ट कार्ड से अलग अगर जमीनी स्तर पर एक रिपोर्ट कार्ड बनाया जाए तो उसमें घपले, घोटाले, बवाल, विवाद, चाहे वो पड़ोस में या फिर अंदर सहयोगियों और विरोधियों के साथ, ये ही प्रमुखता से नजर आते हैं। घोटाले और भ्रष्टाचार पिछले तीन साल टू जी, सीडब्ल्यूजी, आदर्श सोसाइटी और कई और घोटालों की फहरिस्त में इस साल हेलीकॉप्टर डील, कोलगेट और रेलगेट मानो घोटालों का ना थमने वाला सिलसिला। सिविल सोसाइटी बीते तीन सालों से सरकार के लिए सिरदर्द रही सिविल सोसाइटी को इस साल मानो सरकार ने निपटा दिया। रामदेव जांच में फंस गए, अन्ना अपनी अलग राह पर चल निकले तो अरविंद केजरीवाल सियासत में उतर आए। फजीहत की फहरिस्त बीते सालों में सोसाइटी घोटाले में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री अशोक चौहान का इस्तीफा, तो इस साल रेलवे घूसकांड में रेल मंत्री पवन कुमार बंसल और सीबीआई मुद्दे पर अश्विनी कुमार का इस्तीफा मानो सरकार की फजीहत की फहरिस्त में इजाफा। आंदोलन की आग, लोकपाल को लेकर अन्ना का अनशन, काले धन के मुद्दे पर बाबा रामदेव का आंदोलन और इस बार दिल्ली गैंगरेप कांड में लोगों का गुस्सा। संसद में कामकाज। भारतीय लोकतंत्र के इतिहास में पंद्रहवीं लोकसभा का जिक्र ऐसे सदन के रूप में किया जाएगा जिसमें सबसे कम कामकाज हुआ।
टू जी, जेपीसी, तमिल मुद्दा, सरबजीत मामला, चीनी सेना की घुसपैठ, कोलगेट, रेलगेट के चलते पूरा बजट सेशन धुल गया। बत्तीस दिनों के कार्यकाल के चौरानवे घंटे बयालीस मिनट के कुल समय में से बयानवे घंटे चालीस मिनट बर्बाद हो गए। कमजोर विदेश नीति, पड़ोसी मुल्कों के साथ रिश्तों के मोर्चे पर मनमोहन सरकार की मजबूरी साफ नजर आती है। पाकिस्तान के साथ सीमा पार से आतंकवाद, पाक सैनिकों का भारतीय सैनिकों के शवों का अपमान की घटना और सरबजीत मामले ने सरकार की किरकिरी कराई, तो वहीं सरहद में चीनी सीनाजोरी सरकार के लिए संकट का सबब बनी। महत्वाकांक्षी बिल लटके, खाद्य सुरक्षा बिल और भूमि अधिग्रहण बिल एक बार फिर लटक गए। यही नहीं, एजुकेशन से जुड़े एक दर्जन से ज्यादा बिल और आर्थिक सुधार से जुड़े बिल, जीएसटी और डीटीसी भी लंबित है। पॉलिसी पैरालिसिस का आरोप, यूपीए टू में लंबे अरसे तक सरकार पर पॉलिसी पैरालिसिस यानी फैसला न ले पाने का आरोप लगता रहा। हालाँकि कई मामलों में प्रधानमंत्री गठबंधन धर्म की मजबूरियाँ गिनाते हुए बड़े फैसले पर अमल करने से कतराते नजर आए, चाहे वो सुधारवादी कार्यक्रम और योजनाएँ हों या फिर किसी पर फौरन कार्रवाई करने का मामला। सरकार की तरफ से हो रही देरी और चुप्पी लोगों को काफी अखरी। महँगाई, विदेश नीति, आर्थिक सुधारों पर सरकार की खामोशी और काला धन जैसे मामलों में सरकार की ढिलाई के चलते देश और दुनिया में सरकार की इमेज खराब हुई। महँगाई महँगाई सुरसा के मुँह की तरह बढ़ती रही। यूपीए वन से लेकर यूपीए टू, रसोई से लेकर रास्ते तक हर चीज महँगी होती चली गई। तो वहीं डी कंट्रोल हुए डीजल पेट्रोल ने महँगाई में और आग लगा दी। इनकी बढ़ती कीमतें जनता की जेब पर बोझ साबित हुई और आज भी हो रही हैं। सहयोगी छूटे। यूपीए टू में एफडीआई मुद्दे पर ममता बनर्जी की टीएमसी, श्रीलंका में तमिल मुद्दे को लेकर डीएमके, स्थानीय मुद्दे को लेकर जीवीएम और एआईएमआईएम जैसी क्षेत्रीय पार्टियों ने यूपीए से किनारा कर लिया। पीएम की छवि धूमिल। पीएम मनमोहन सिंह की इमेज आमतौर पर एक ईमानदार और समर्पित नेता की रही है, लेकिन टू मामले में खुद उनके मंत्री ए राजा का ये इकरार कि हर फैसले की जानकारी पीएम को थी और कोलगेट की आंच की पहुँच पीएमओ तक पहुँचने से पीएम मनमोहन सिंह की साफ सुथरी छवि धूमिल हो गई। सरकार की गिरती साख, सरकार के मंत्रियों, नेताओं और उनके करीबियों पर लगते नित नए आरोप, संसद का लगातार बाधित होना सरकार की साख को काफी नुकसान पहुँचा। Bureau report, Jain news.
Shakeel साहब, इन चीज़ों को जो रिपोर्ट है, अगर आप इनको देखें तो बहुत कम शब्दों में आपकी प्रतिक्रिया चाहेंगे कि इसमें जो रिपोर्ट में बात कही गई है उन तमाम चीज़ों से आप जूझ रहे हैं।
निश्चित रूप से जो आपने जो ये पैकेज दिखाया है, ये पैकेज में सरकार जिन मसलों से उलझ रही है उनका चर्चा निश्चित रूप से किया गया है, लेकिन सरकार की उपलब्धियों का तो इसमें चर्चा है नहीं। तो सरकार अपनी उपलब्धियों का कार्ड कल पेश करेगी जनता के सामने।
जी।
तो ये सवाल हैं जो इन सवालों को आपने रखे हैं
ये सवाल है, इन सवाल का जवाब हम कल प्रधानमंत्री की रिपोर्ट में देख पाएँगे। इन सवाल का जो हमने ये कुछ ऐसी स्थिति है, हमारे साथ हैं बीजेपी के नेता हैं, सचिव हैं, जुएल उरांव साहब हैं, आदिवासी नेता हैं।
निश्चित रूप।
जुएल उरांव साहब, जो यूपीए टू की सरकार है उसके खिलाफ आपकी पार्टी ने तय किया है कि आप काला पत्र लाएँगे। ये श्वेत पत्र तो हमने सुना था, ये काला पत्र क्या है?
सरकार का काला करनामे का ये रिपोर्ट होगा। आपने जैसा अभी एक लंबा रिपोर्ट पढ़े, ऐसे इस सरकार का जो काला करनामा है यूपीए टू का, ये घोटाला का सरकार है, भ्रष्टाचार का सरकार है, लोक विरोधी सरकार है, जनता का विरोधी, हर कम्युनिटी का, मजदूर हो, किसान हो, आदिवासी हो, सबके ये खिलाफ में काम किया है दो साल में, इसका एक ब्यौरा रहेगा।
जी। तो आप काला पत्र में क्या बताएँगे? जो देश को सब कुछ पता है, जो कुछ हुआ है, उस पर सरकार का कल अपना रिपोर्ट लाएगी, पेश करेगी देश के सामने। आप क्या बात नहीं बताने वाले हैं जो देश को पता नहीं है?
नहीं नहीं, देश का जनता को पता है, लेकिन उसको बार बार याद दिलाना और उनमें प्रभाव डालना, लोग उसमें और माने तेजी से उस बात के लिए सरकार का विरोध में आए, ये भी विपक्ष का नाते में हम लोग का दायित्व बनता है, जिम्मेवार बनता है।
ये क्या चुनावी साल को देखते हुए आपने ये अपनी पूरी रणनीति का हिस्सा है, चुनावी रणनीति का? आपको यूपीए सरकार की विफलता, देश की जनता परेशान है, उससे कुछ लेना देना नहीं था, नहीं तो आप तीन साल, चार साल चुप रहे। जब अब चुनाव के साल आए हैं, तब आपने इन मुद्दों को उठाना शुरू किया है, क्योंकि आपको चुनावी फ़ायदा चाहिए।
नहीं, ये बात सही नहीं है आप जब बोल रहे हैं। हम पार्लियामेंट में और बहुत सारे समय में हम डिस्ट्रिक्ट लेवल, ब्लॉक लेवल, आप मैंने रोड पे जाके हम लोग आंदोलन किया है, हमारा नेता लोग, हमारा कार्यकर्ता गिरफ्तारी दिया है, तो हम लोग काफी आंदोलन किया है, लेकिन सरकार सुनने वाला नहीं है।
जी।
इस सरकार इतना गूँगा है, ये सरकार इतना गूँगी है और ये सरकार इतना क्या बोलेंगे, माने इनसेंसिटिव है, इसमें कोई सेंसेशन नहीं है। जनता के प्रति इनका जो जवाबदेही, इनके प्रति जो संवेदना रहना चाहिए, ये उसमें नहीं है। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने आगे भी काम किया है, चुनाव को देख के के लिए नहीं, हम ये निरंतर किया है और आखिरी साल में ये जोर से करना है, उनका चार साल का लेख जो पब्लिक में लेके देना है।
आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि आपके ऊपर भारत भारत में जो भारत की जो सरकार है, जो केंद्र की सरकार है, जो केंद्र में मुपक्ष, मुख्य विपक्षी दल है भाजपा, और जो उनका गठबंधन है एनडीए, इन्होंने चार साल में या नौ साल में कंस्ट्रक्टिव विपक्ष की भूमिका नहीं निभाई। ये आरोप है आपके ऊपर। आपने सदन को नहीं चलने दिया, आप चर्चा से भागते रहे, आपने मुद्दों से, मुद्दों पे सियासत की, लेकिन लेकिन उससे सिर्फ़ सियासी फ़ायदे के लिए, उससे देश का फ़ायदा नहीं हुआ, उससे लोगों का फ़ायदा नहीं हुआ, ये आपके ऊपर आरोप है, ये कांग्रेस पार्टी कह रही है, लगातार इस बात को कह रही है। आप जब जनता के बीच जाएँगे, इनका क्या जवाब आपके पास होगा?
नहीं, आप मैं पूछ रहा हूँ टू जी में टू जी मामला में फाइनली वो सीबीआई का इंक्वायरी दिया।
जी।
पार्लियामेंट इतना दिन हंगामा करने के बाद दिया। अब कोयला घोटाला में भी हम इतना दिन संसद को रोक के रखा, घोटाला तो उसको इंक्वायरी करो, हम बोल रहे तो नहीं किया। तो हम, हमारा जिम्मेवारी निभाया, इसलिए सरकार के ऊपर में दबाव पड़ा, इसके कारण उनको इंक्वायरी करने के लिए वो बाध्य हुए। तो इसलिए हमारा काम के कारण या हमारा पार्लियामेंट चलने नहीं देने के कारण इसका प्रभाव हुआ। आपका टू जी में भी हुआ, कोयला में भी हुआ, बाकी सब में हुआ।
तो आप ये बताएँगे जनता को कि संसद बाधित करने का फ़ायदा आपको बहुत ज़्यादा हुआ।
तो अगर हम संसद को ऐसे ही छोड़ देते तो ये कांग्रेस बात तो सुनते नहीं। तो जनता में आप उसका ठीक प्रभाव है। आप मैं ग्राउंड में, हम ट्राइबल है, ट्राइबल एरिया में हम जब घूमते हैं तो पार्लियामेंट स्टॉल करना ये ओपोजिशन का काम पूरा नहीं है, उसमें हम लोग सहमत पूरा नहीं है। लेकिन कांग्रेस उस तरह रेस्पॉन्ड क्यों नहीं करता है पार्लियामेंट में? पार्लियामेंट के अंदर में उनका जो सरकारी दल के रूप में जैसा रेस्पॉन्ड होना चाहिए, उसका जैसा प्रतिक्रिया होना चाहिए, उसका जैसा रेस्पॉन्सिव वो रिप्लाई होना चाहिए, ऐसा कभी किया नहीं, एक्शन कभी किया नहीं, तो हम क्या करेंगे? हम इसलिए पार्लियामेंट को हमारा इच्छा नहीं के बावजूद भी हम लोग इसको करना पड़ा। और ये one type of legislative business, हम लोग का लेजिस्लेटिव उसका अधिकार है हमारा उस काम ऑपोजिशन के कारण।
तो आप ये कह रहे हैं, आप जनता को बताएँगे कि आपकी मजबूरी है। ये आप बताएँगे जुएल उरांव साहब की आपकी मजबूरी थी जो आपने संसद को रोका, सरकार आपकी नहीं सुन रही थी, इसलिए आपको संसद का सत्र रोकना, रोकना पड़ा, लगातार उसको बाधित करनी पड़ी, लगातार उसको आपने चलने नहीं दिया। और आप बताएँगे सरकार की विफलताओं को। अगर आपसे विपक्ष की कंस्ट्रक्टिव भूमिका के बारे में, सकारात्मक भूमिका के बारे में पूछा जाएगा तो आप क्या बताएँगे?
नहीं, सकारात्मक एक साइड से नहीं होता है।
जी।
पा, पार्लियामेंट का सकारात्मक मतलब ओनली ये not the duty of the opposition, ये अपोजिशन का ड्यूटी नहीं है, ये तो ज्यादा ड्यूटी है आपका जो माने रूलिंग पार्टी है, जो आपका रूलिंग पार्टी है उनका ज्यादा इसमें रेस्पॉन्सिव होना चाहिए, उनका ज्यादा दायित्व होना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, आपने साफ़ कर दिया, ये सरकार का दायित्व तो है, ये विपक्ष का दायित्व तो नहीं है, विपक्ष का दायित्व तो है हंगामा और
पार्लियामेंट चलाना खाली ऑपोजिशन का काम नहीं है, उनका पार्लियामेंट्री मिनिस्टर क्यों है, बाकी सब क्यों है, ये सिस्टम उसमें क्यों वो लोग रेस्पॉन्सिव व्यवहार नहीं किया, उस टाइप का वो लोग
सरकार को घेरना।
एक पॉइंट इसमें।
क्यों अपना अपने आप को कंडक्ट नहीं किया?
जी जी, बहुत अपनी राय है, वरिष्ठ नेता आप जानते हैं, सांसद रह चुके हैं, कुछ कहना चाह रहे हैं।
एक
जी।
एक चीज़ है जो साहब कि संसद की जो आपने कह रहे हैं, ये बात हम भी मानते हैं कि संसद की जो रोकबात हमने किया, इसमें हम सरकार से जवाब मांगते थे, सरकार जवाब नहीं दिया। लेकिन सरकार की जो बजट है, वो बजट को जिस ढंग में हम लोग चर्चा ना करके पास किया, इसमें फ़ायदा सरकार ज़्यादा ले ली और हमारे पास हम उसमें कोई बहस नहीं कर पाए और बिना बहस से पूरा बजट पास हो गई। तो उसमें क्या है नहीं है, हमारे जो बोलने की जगह थी वो हम कर नहीं पाए।
मजदूरों की बात जो है हम कर नहीं पाए।
हेलो।
जी जी।
तो ये सारे चीज़ जो है इस पर इस पर आपके भी एक भूमिका थी, वो भूमिका में आप क्या करें?
दा, जो दादा कह रहे हैं, अपनी राय कह रहे हैं कि बजट जो फाइनेंशियल बिल था उस पर बिना बहस हुए पास हो गया, वो तो पास हो गया, जिस पे बहस होना चाहिए था
बॉयकॉट करने की ये फ़ायदा ले ली।
वो फायदा सरकार को आपने उठाने दिया। जुएल उरांव साहब।
हेलो। हेलो।
जी जी, आप ये बताइए जो जो अपनी राय कह रहे हैं, जो साफ जी
हाँ।
देखिए देखिए आप ये ये दो दो टाइप का आप प्रश्न कर रहे हैं। एक टाइप का ये उनका उत्तर है कि हम पार्लियामेंट चलने नहीं दिया।
जी
दूसरा बोले कि बिना बहस में आपका बजट पास हो गया। ठीक है ना?
जी।
मतलब बजट रुक जा, जाता बजट नहीं होता पूरा देश का काम काज पूरा बंद हो जाता।
नहीं, बजट पे आपने बहस नहीं किया, रुकने की बात नहीं थी।
ये वो चाहते थे क्या रूलिंग पार्टी के रूप में?
सवाल यह है कि आपने उस पर बहस जो चर्चा करवाने की ji,
तो हमने इतना सहयोग किया। It is for the greater interest of the country greater interest of the nation हमने इतना सहयोग किया तो इसको अपोजिशन वाले तो हमको धन्यवाद देना चाहिए।
उस पर इंटरेस्ट तब सर्व होता जब उस पर बहस होता। जुएल उरांव साहब, उस पर बहस की जरूरत नहीं थी क्या?
फाइनली हमारे हम, सुनिए
जी।
हमारा जो बात हम बोलते रहे हम प्रेस करते रहे हमारा डिमांड को इसके बावजूद भी पूरा माने पार्लियामेंट सिस्टम में बजट ना रुक जाए आपका बाकी जो यूनियन गवर्नमेंट का या बाकी जो फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन और बाकी सब बंद ना हो जाए इसलिए हमने बजट पास करने में सहयोग किया फाइनली।
चलिए, मैं समझ गया, आप यह कह रहे हैं कि आपने राष्ट्रहित में एक फैसला लिया कि बजट को पास होने दीजिए, पास होने दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद जुएल उरांव साहब।
ये तो हम लोग का।
हो गया हो गया।
जी,
नहीं, हम पूछ बता पूछ रहे थे ये कि अभी जो बीजेपी ने फैसला किया है कि हम क्या का, का नहीं का,
जेल भरो आंदोलन चलाएँगे।
काला पत्र काला पत्र।
का काला पत्र जारी करेंगे, तो काला पत्र में उनसे पूछिए कि क्या ये जारी करेंगे कि जो प्राइम पब्लिक अंडरटेकिंग को एनडीए की यूपीए की एनडीए की सरकार ने कौड़ियों के मोल अपने रिश्तेदारों और अपने को बांट दिया, जिसमें देश भर के, हाँ एनडीए में प्राइम पब्लिक अंडरटेकिंग जितने हैं डिसइन्वेस्टमेंट डिसइन्वेस्टमेंट के नाम पर, तो वो लाएँगे कि नहीं?
जी। जी। किसकी बात कर रहे हैं? किसकी बात कर रहे हैं? किसकी बात कर रहे हैं? आपकी नौ साल से सरकार है, नौ साल से सरकार है शकील साहब, आप उसकी जाँच करवा के जो जो गलत काम हुआ उसको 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 सजा दिलवा सकते थे, आपने वो नहीं किया, आपने वो नहीं किया।
नहीं हम नहीं नहीं वो नहीं नहीं आप किया ही नहीं किया, वो लाएँगे कि नहीं लाएँगे?
आज आप आरोप
वो वो ब्लैक पत्र में ना उनसे पूछे ना, हमसे नहीं, वो लाएँगे कि नहीं लाएँगे?
नहीं नहीं, मैं मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपकी सरकार नौ साल से है, आपकी सरकार नौ साल से, आपने क्या आज आप शकील साहब, शकील साहब, शकील साहब,
डिसइन्वेस्टमेंट के नाम पर जो देश के अंडरटेकिंग को लूट किया उन्होंने, वो उसको लाएँगे कि नहीं, वो उनको उनसे जवाब हम
मैं आपसे एक
मैं
पूछना चाहता हूं ना।
सवाल पूछ रहा हूं, आपने इस सवाल इस चीज को उठाया, मैं एक सवाल आपसे पूछ रहा हूं कि आपकी नौ साल से सरकार है, आपने क्यों नहीं कार्रवाई की?
और अपने
अगर कोई ऐसा चीज़ गलत हुआ तो कार्रवाई क्यों नहीं की?
नहीं, देश जान रही है ना कि क्या हुआ कि नहीं हो रही है ना।
देश जान रही है, सरकार आपकी रही है, आपके सामने सब, आपके आपके साथ सब कुछ है सत्ता का। लोगों ने आपको चुन के भेजा। अगर एनडीए की विफलता रही, उसके कारण आपको सफलता मिली। तो आपने नौ साल सरकार चलाया, कल नौ साल पूरे हो रहे हैं तो आपने देश को क्या, जनता ने जो आपने विश्वास दिया था, क्या आपने उसकी जाँच करवा के उसको दुरुस्त किया?
मैं उनसे पूछ रहा हूँ, उनके ब्लैक पत्र में ये आएगा कि
मैं
ये
नहीं आएगा?
जी
उनका डिसइन्वेस्टमेंट आएगा कि
अंसारी जी
जी।
नहीं आएगा? उनके दो प्रेसिडेंट करप्शन के नाम पर हटे गए गए, वो आएगा कि नहीं आएगा?
पकड़े गए उनको एक आप ये कह रहे हैं कि बंगारू लक्ष्मण जी।
अंसारी जी
कारगिल में कॉफिन बेचने के ये आरोपी लोग क्या आएगा कि नहीं आएगा?
यह नहीं बात
ये रेड्डी बंधुओं के साथ मिली भगत करके चोरी करने के लिए जनता ने जो उनको
वहाँ पे
ये
सजा दी,
कर्नाटक
ये
वो आएगा कि नहीं आएगा? ये उनका सवाल है
कर्नाटक
मैं
ना।
कर्नाटक कर्नाटक में लोगों ने कांग्रेस को वापस दिया बीजेपी से।
एक चीज़ नहीं नहीं दिलीप भाई अंसारी जी आ, शकील साहब आपने आ, ये तो कहा ठीक आपने सरकार में है नौ नौ साल सरकार में है।
जी।
आपने इसको जानते हुए भी आपने कुछ नहीं किया। क्यों नहीं किया ये बताएँगे जनता के सामने रिपोर्ट में? सवाल इसमें आता है कि हम को ऊपर जब चोरी की लगाया जाता है या भ्रष्टाचार की बात लगाया जाता है तो हम दूसरे को कहते हैं कि आप भी भ्रष्टाचार थे, आपने नहीं किया। ये कोई आरोपी वाली बात नहीं है। मेरा कहना आरोप प्रत्यारोप की बात नहीं।
ये आरोप और प्रत्यारोप का खेल खेल नहीं चलेगा।
ये चीज़ जो है कि हम देश के सामने एक सरकार पाँच साल चलाई, उसके बाद चार साल चला लिया, आगे की भी चिंता जो है इसमें क्या है नहीं है चुनाव के बाद ही पता चलेगा। लेकिन सत्ता में रहने के बावजूद आपका भी किसी को कुछ पोल खोलना या किसी चैप्टर को करना या उसके बारे में कार्रवाई करना ये भी आवश्यक है, ज़रूरी है। दूसरी बात मैं कह रहा हूँ कि आप जरा ये सोचिए कि आपने एक नेशनल पार्टी है, कांग्रेस सबसे बड़ी जो है, और नेशनल पार्टी होने के नाते हम संसद जिस ढंग से चला रहे हैं या विरोधी उसको बंद करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसमें देश की जो हानि हो रही है कि देश की जनवादी व्यवस्था में फूट आ रही है, क्यों ना आज की जिसमें जो सर्वोच्च न्यायालय है वो हमारे चीज़ों की जो चीज़ हमें चर्चा करनी चाहिए वो वहाँ से आ रहा है। अब हमें फिर कहना पड़ता है अदालत की ये है, ये जो चीज़ें चल रही है और कहीं दूसरी जगह से भी है कि हमारे मंत्रिमंडल के भी जो मतलब ना इसमें से भी आपको शिक्षा लेना चाहिए कि आज की सरकार गठबंधन सरकारी है और गठबंधन में बहुत सारे ऐसा होगा और इसमें अगर हम नज़र नहीं रखेंगे काम तो फिर हानि जिसका होगा, आपका क्या होगा, पार्टी का क्या होगा, व्यक्ति का क्या होगा, मैं उसमें नहीं जा रहा हूँ। पूरा हानि जो होगा देश का होगा। ये सबसे बड़ी बात है जो पार्लियामेंट को अगर हम ठीक ढंग से ना चलाएँ तो इसमें एक बहुत बड़ी चीज़ हमारे सामने आ रही है। मैं बता रहा हूँ, ये आज हो तो कल हो कि पार्लियामेंट की कोई मान्यता नहीं रहेगी, उसकी गरिमा खत्म हो जाएगी।
शकील साहब, ये बहुत अहम सवाल है जो आपसे भी समझना चाहेंगे। मैं कांग्रेस पार्टी के स्पोक्स पर्सन जो बोल रहे हैं उनकी पार्टी लाइन अलग हो सकती। आपसे एक बात कि दोनों मंत्रियों ने इस्तीफा दिया, संसद के समाप्त होते ही कांग्रेस पार्टी के अध्यक्षा ने प्रधानमंत्री से मिलके जो कार्रवाई की, क्या वो संसद सत्र चलते हुए अगर वो कार्रवाई होती तो आपको नहीं लगता विपक्ष के हाथ से आप मुद्दा ले सकते थे? आप देश के सामने एक ये सवाल है, ये सवाल अभी भी विपक्ष के जो नेता थे वो भी पूछ रहे थे, उन्होंने अब वो कह रहे हैं कि हमारे दबाव में हुआ, लेकिन संसद सत्र के बाद जब संसद सत्र सुहा हो गया, छोटी-छोटी राजनीतिक फायदे के लिए जो बड़े संसद के काम थे उसको आप नहीं करवा पाए।
देखिए, आप जितनी आसानी से कह रहे हैं उतना आसान सब्जेक्ट नहीं है ये।
उतना आसान नहीं है। जी।
और आप इतने गैर जिम्मेदार लोगों की वकालत इतना ज़िम्मेदारी के साथ कर रहे हैं, ये भी इतनी आसान नहीं है कि वो इस्तीफ़ा अगर उस टाइम में कर दिया जाता तो ये संसद संसद चलने देते। पहले तो ये किसी का डिमांड कर रहे थे, फिर किसी का डिमांड करते हैं, फिर ये कहते हैं कि फांसी चढ़ा दो, कि सज़ा दिला दो। तो ये गैर जिम्मेदार लोग हैं। अभी तो ये था, इससे पहले कब क्यों नहीं चलने दिया? इसलिए कि अभी उनके प्रवक्ता ने भी कहा, उनके लोगों ने भी कहा कि उनको संसद चलाने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। और जिस विपक्ष को संसद चलाने में, वहां डिबेट करने में, देश हित में डिस्कशन करने में इंटरेस्ट नहीं है, आप निश्चित रूप से जान लीजिए देश की जनता को भी इंटरेस्ट नहीं है कि ऐसे गैर जिम्मेदार लोगों को पार्लियामेंट में भेजेंगे। और ये आने वाला चौदह का चुनाव जिसकी बार बार चर्चा कर रहे हैं, ये गैर जिम्मेदार पार्लियामेंट की को जो कमजोर करने वाली शक्तियां हैं, जैसे अवनी राय साहब ने कहा कि ये जो पार्लियामेंट को कमजोर कर रहे हैं, हमारी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी सरकार का भी दायित्व था, लेकिन सरकार ने पूरी प्रयास किया।
उसमें सरकार का दायित्व तो नहीं था, उसमें सरकार का दायित्व दायित्व तो निभाया सरकार ने।
और इन्होंने, आप देखिए जिन्होंने कहा, ये खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं, इनके प्रवक्ता एक्सेप्ट कर रहे हैं, सीना तोड़ के कहते हैं कि हम पार्लियामेंट नहीं चलने देंगे, यही इनकी उपलब्धियां हैं।
जी।
तो पार्लियामेंट में जनता इन्हें नहीं भेजने वाली है।
मेरा मेरा जी जी।
एक छोटा सा सवाल इसमें है, मान लिया कि विपक्ष की जितनी है गैर जिम्मेदार है और गैर जिम्मेदार के कारण इसको भेजने की ज़रूरत नहीं है, जनता भी इसको समझ रही है। आपने ज़िम्मेदारी के साथ बताइए कि आपने जो काम किया ज़िम्मेदारी के साथ काम किया और जनता आपके ऊपर खुशी है क्या? क्यों ना आज की जो चुनाव की परिस्थिति जिस ढंग से बनाए हैं, जनता आके वोट दे रहे हैं, वोट देने के आते हैं, जनता को इलेक्शन कॉस्ट जो है ये बढ़ गई, जनता अपने नुमाइंदे को भेज नहीं पाते हैं। लेकिन जहां अभी भी बाहुबली की बात है, जिसके पास पैसा इसकी बात है, कुछ प्रचार की बात है, टोटल अगर हम देखें तो आज आगे आने वाले चुनाव में भी देखा जाएगा कि जनता ऐसा आदमी को भेजा कि जिस आदमी चुनाव में तो लड़ सकते हैं, लेकिन देश में के बारे में सोचेंगे, ऐसा जो है, ये सोचने वाली बात किसी के पास अभी है नहीं। देश को चलाने वाली बात जो है, सही माने से पहले कि आपके ज़माने के जो है, जिस टाइम देखिए, अगर हम नेहरू जी के टाइम के बताएँ तो जब ही बात आई थी, उन्होंने संसद के अंदर ही उन्होंने को ड्रॉप कर दिया था, टी टी कृष्णमाचारी को, कृष्ण मेनन को। आहिस्ता आहिस्ता हमने यहाँ आया, जितना ही कहो, जितना हो, वहाँ से हो, यहाँ से हो, हम अपने ढंग से, मतलब हम, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ये नहीं हुआ, क्यों ना संसद के आखिरी दो दिन था, दो दिन के बाद ही संसद तो चली नहीं, फिर किया है जो भी ये किया है, जैसा भी हो किया है। ये दो दिन
आप ये कह रहे हैं कि संसद के प्रति जो है सिर्फ़ विपक्ष का नहीं, सरकार का जो दायित्व तो होना था वो भी, वहाँ भी विफलता है सरकार की।
सरकार का भी, सरकार का, सरकार का एक रोल इसमें है चलाने में, सरकार के और विपक्ष के, सरकार के और विपक्ष का, एक मिनट मैं बता रहा हूँ,
नहीं, जब कोई आद, आप तो बहुत सीनियर, बहुत बहुत सीनियर आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे हैं। आप देखिए जो रूल्स ऑफ जो प्रोसीजर जो है पार्लियामेंट चलाने का, वो तो 25 आदमी अगर तैयार हो जाए, ये गैर जिम्मेदार पार्लियामेंट नहीं चलेगी, ऑर्डर में नहीं होता है, जो वेल में आ जाता है।
नहीं नहीं मैं उसमें नहीं कहा, वो तो मैंने कहा,
तो सरकार को चलाने के लिए लगातार स्पीकर साहबा ने मीटिंग करते रहे, हर दिन मीटिंग होती रही, हर दिन ये है कि नहीं चलने देंगे, नहीं चलने देंगे, इसलिए
मैंने तो इसको मानते हुए, हम्म,
नहीं, एक कार्रवाई आपने की लेकिन उस समय नहीं। अगर समय, वही सवाल है कि अगर समय रहते आप कार्रवाई करते तो क्या क्या सरकार, आप आप नहीं नहीं, कम से कम आप आज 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 शकील साहब
क्या कार्रवाई करते, क्या करते, कौन सी चीज पर वो एग्री कर रहे हैं? उनको चाहिए, इनको चाहिए जनता इनको सत्ता ना दे, और आइए पार्लियामेंट में चाहते हैं कि सरकार इनको सत्ता सौंप दे, ये सरकार का दायित्व तो है नहीं, जनता तो कहीं नहीं उनको सत्ता सौंप रही है।
शकील साहब शकील साहब शकील साहब शकील साहब, जो सवाल कि अगर अगर ये दो दिन बाद, दो दिन पहले में सरकार सरकार के साथ,
अगर आप उनके स्टेटमेंट निकालिए ना पार्लियामेंट के अंदर का, वो स्टेटमेंट निकालिए, वो लोग क्या कहते रहे उस वक्त, क्या कहते रहे, आप निकालिए।
नहीं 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 शकील साहब, मेरा, मैंने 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 वो सवाल मैंने उस नहीं कहा, मैंने कहा ये गैर जिम्मेदार है, ये मैं कोई ये नहीं है कि उन्होंने अपने परिचय ठीक ढंग से रखा नहीं है और संसद की कार्रवाई में दो एक नहीं, मैं शकील साहब को वाई ना आए जनता उसको बहिष्कार करेंगे।
दादा जो जो बड़ा सवाल है कि काला का, जी।
मेरा कहना है आपने नौ साल सरकार चलाने में जिम्मेदारी का साथ चलाई और देश के सामने आपके पास अच्छे से अच्छे जिम्मेदार आदमी है ये संसद के लिए, क्या हम दस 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 भला आदमी दो खराब को ठीक नहीं कर पाएंगे?
इसका परिचय दे पाए?
अगर नहीं कर पाएंगे फिर हमारे कहीं ना कहीं नुक्स है, हम कर नहीं पा रहे कहीं, कहीं पर कहीं ना कहीं हम दुर्बल है।
जी।
मैं खाली देश के बारे कर रहा हूँ, मैं आपके ये नहीं, आप मत सोचिए कि मैं आपकी सरकार की कोई निंदा कर रहा हूँ। ये आज की दिन की हालत जिस जगह जा रही है, मैं उसमें से शंका है मेरा।
जो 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 एक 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 छोटा सा ब्रेक लेना पड़ेगा दादा हमें, छोटा सा ब्रेक के बाद जल्द वापस लौटते हैं।